तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कौन से नंबर की सुई कौन से कपड़े पर आपको लगानी चाहिए। बहुत से लोगों को इसकी जानकारी नहीं होती है। एक ही सुई को वो सारे कपड़ों पे चलाने की कोशिश करते हैं। मोटे कपड़े पे, पतले कपड़े पे एक ही नंबर की सुई चलाते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि या तो उनका कपड़ा ख़राब हो जाता है, खिंच जाता है, या फिर सुई बार बार टूटती है। तो आज के वीडियो में आप जानेंगी कि कौन से नंबर की सुई किस कपड़े के लिए परफेक्ट है और वो यूज़ करेंगे तो आप आराम से बढ़िया तरीके से सिलाई कर पाएंगे, साथ ही साथ आपकी सुइयां भी नहीं टूटेंगी, वो पैसे भी आपके बच जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मार्केट में कितने नंबर से कितने नंबर की सुई आपको मिल जाएगी। तो 9 नंबर से सुई स्टार्ट होती है मशीन की और वो जाती है 24 नंबर तक। 9 से 24 नंबर तक इसका, इसमें आपको सुइयां मार्केट में मिल जाएंगी जो Needle होती है। लेकिन 9 से 24 नंबर अगर घर में हम काम करें या एज अ टेलर हम काम कर रहे हैं तो सारे नंबर की हमें ज़रूरत नहीं होती है। जो मेन नंबर है वही मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन से नंबर की आपको अपने सिलाई किट में रखनी चाहिए। सबसे पहले आता है 11 नंबर की सुई। ये इस तरह का ही पैकेट होता है 11 नंबर का। नॉर्मल कोई भी सुई आप लेते हैं उसी तरह का 11 नंबर का पैकेट आता है। ये देखिए, ये रहा पैकेट 11 नंबर का जो मैं अपने सिलाई किट में रखती हूँ। तो बात करते हैं 11 नंबर की। ये सबसे बारीक सुई होती है, मतलब सबसे आज जो पतले कपड़ों के लिए होती है ना, उसकी सिलाई के लिए इसका हम यूज़ करते हैं। अब जैसे कि इस तरह के नेट का जो फैब्रिक होता है जिसमें बहुत ज़्यादा होल होते हैं, उनको आप बड़े नंबर की सुई से नहीं सिल सकते। तो इसकी सिलाई के लिए आपको 11 नंबर की सुई को लगाना पड़ेगा।
नेट के फैब्रिक के अलावा ग्यारह नंबर की सुई को आप इस तरह की बारीक दुपट्टों पर भी यूज़ करेंगे, जैसे कि शिफॉन का दुपट्टा, जॉर्जेट का दुपट्टा, इस पर भी सिलाई नहीं लगती है आपकी नॉर्मल सुई से, तो आपको अपनी ग्यारह नंबर की सुई लगानी होगी। उसके बाद से इस तरह का दुपट्टा या साड़ी आप सिल पाएंगे। इसके अलावा इस तरह का जो एकदम पतला वाला फैब्रिक होता है, जैसे अस्तर का फैब्रिक होता है, उसको अगर आपको सिलना है अलग से, या धोती का कोई कपड़ा है उसको आपको एकदम पतला वाला होता है वो भी उसको सिलना है, तो आपको ग्यारह नंबर की सुई की ज़रूरत होगी। इसके अलावा मेन जो चीज़ है वो ये वाला फैब्रिक है, ये होजरी का फैब्रिक है, जैसे कि टी शर्ट का या फिर लोअर का या फिर प्लाज जो लेगिंग का कपड़ा होता है, स्ट्रेचेबल जो भी कपड़े होते हैं वो नॉर्मल सिलाई मशीन पर अगर आप ये नॉर्मल Needle लगाते हैं तो वो नहीं चलेगी। आपको ग्यारह नंबर की सुई को लगाकर ही इनको सिलाई करनी पड़ेगी। तो होजरी के कपड़े के लिए भी ग्यारह नंबर की सुई लगानी होगी। अब बात करते हैं इसके आगे की चौदह नंबर की सुई। तो चौदह नंबर की सुई सबसे पहले तो वो लोग यूज़ करते हैं जिनके पास इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है, जैसे कि मैं यूज़ करती हूँ। जो मशीन इलेक्ट्रिक से चलती है आ, उस पर सारे कपड़ों को सिलने के लिए चौदह नंबर की सुई लगाई जाती है। तो एक तो ये काम हो गया चौदह नंबर का। इसके अलावा जो आ, सिल्क के कपड़े होते हैं, जैसे कि ये वाला फैब्रिक जो बहुत ज़्यादा सिल्की होता है, पतला होता है, उसको भी सिलने के लिए आप चौदह नंबर की सुई का यूज़ कर सकते हैं और इनको आराम से आप अपनी सिलाई मशीन पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है सोलह नंबर। सबसे पहले जान लीजिए कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली ये वाली सिलाई सुई है जो सभी लोग ज़रूर अपने सिलाई किट में रखते हैं। हर तरह के कपड़ों को सिलने के लिए सोलह नंबर की सुई यूज़ की जाती है। इसके साथ साथ आप जो आ, ये नॉर्मल सिलाई मशीन होती है उसमें आप सब तरह के कपड़े अगर सिलते हैं तो उस सिलाई मशीन में सोलह नंबर की हुई सुई लगती है। इसके अलावा शर्ट का कपड़ा, कॉटन का कपड़ा, टेरीकॉट का कपड़ा और बहुत सारे जो भी आ, कपड़े आते हैं उनकी सिलाई के लिए सिर्फ सोलह नंबर की ही सुई लगाई जाती है और बहुत आराम से इन कपड़ों पर सोलह नंबर की सुई चल जाती है और आपकी सिलाई परफेक्ट निकलती है। तो सोलह नंबर की सुई आप नॉर्मल सिलाई मशीन के साथ साथ इन सारे कपड़ों को सिलने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो सोलह नंबर की सुई के अलावा आप अपनी सिलाई किट में अट्ठारह नंबर की सुई को भी रख सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट नंबर होता है। घर में अगर आप काम कर रहे हैं या फिर आप टेलर की शॉप है आपकी, तो भी अट्ठारह नंबर की सुई बहुत काम आती है। ये रहा इसका पैकेट जो कभी-कभार मुझे भी ज़रूरत होती है इसको यूज़ करने की। अब इसका क्या काम होता है ये मैं बता दे रही हूँ। अट्ठारह नंबर की सुई आप थिक कपड़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप पैंट का कपड़ा सिल रहे हैं तो पैंट के कपड़े पर कोई भी सोलह, ग्यारह, चौदह नंबर की सुई नहीं लगेगी। इस मोटे कपड़े के लिए मोटी सुई जाएगी तो अट्ठारह नंबर की सुई इस पे लगा सकते हैं। इसके अलावा शर्ट का कपड़ा भी इससे सिल सकते हैं। अगर आप डीआईवाई कर रहे हैं, जैसे कि आप बिस्तर बना रहे हैं, चादर का कुछ कर रहे हैं, तो वो थोड़ा थिक हो जाता है, तो उसके लिए भी आपको अट्ठारह नंबर की सुई लगेगी। तो ये वाली भी सुई आपको अपनी किट में रखनी चाहिए और जितना भी मोटा फैब्रिक है वो सब सिलने के लिए आपको अट्ठारह नंबर की सुई लगानी चाहिए, क्योंकि अगर आप कम नंबर की सुई से सिलेंगे तो फिर वो आपका सुई बार-बार टूटेगा और सिलाई भी सही से नहीं आएगी। इसीलिए अट्ठारह नंबर की सुई यहाँ पे मैं मेंशन कर रही हूँ कि मोटे कपड़े के लिए। अट्ठारह नंबर की सुई के बाद बारी आती है इक्कीस नंबर की सुई की। ये मेरे पास अभी नहीं है, लेकिन 21 नंबर की सुई भी आपको आराम से टेलर की शॉप पे जहाँ पे मार्केट में मिलता है वहाँ मिल जाएगा। 21 नंबर की सुई का काम बहुत हैवी कपड़े पर चलना, जैसे कि ये जीन्स का कपड़ा आप देख रहे हैं, अगर इसको एक फोल्ड और कर देंगे तो उस पर चलाना कोई भी जो नॉर्मल छोटे नंबर की सुई है उस पर इम्पॉसिबल होता है, वो बार बार टूटेगी। इस ज़्यादातर करके जीन्स के कपड़ों के ऊपर ही 21 नंबर की सुई चलती है। अब वैसे तो घर पे हम जीन्स सिलते नहीं हैं, लेकिन अगर पुरानी जीन्स को आप खोल कर कटिंग करके उसका बैग बना रहे हैं या फिर कोई और डीआईवाई कर रहे हैं, बच्चों के कपड़े बना दे रहे हैं, तो उसके लिए आपको 21 नंबर की सुई चाहिए होगी जो इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो ये ये जो पाँच नंबर है ना, इक्कीस, अट्ठारह, सोलह, चौदह, ग्यारह, ये आपको नॉर्मली अपने किट में रखना चाहिए ताकि सारे तरह के फैब्रिक को आसानी से आप घर पर ही सिल सकें। तो यहाँ तक तो मैंने आपको ये मेंशन कर दिया है कि यहाँ तक आपको रखना चाहिए। अब बाकी ऊपर जो मैंने मेंशन किया था कि नौ और चौबीस, तो नौ नंबर की सुई बहुत बारीक कपड़ों के लिए आती है तो वो हमारे काम नहीं आएगी। और चौबीस नंबर की सुई वो लोग यूज़ करते हैं ना, जैसे बड़े-बड़े कारखाने होते हैं जो लोग ट्रैक सूट बनाते हैं या बैग सिलते हैं, बच्चों के बैग है या लेडीज़ हैंड बैग है और बहुत सारी चीज़ें हैं, उनके लिए चौबीस नंबर की सुई या उससे ऊपर की सुई जो आती भी होगी तो वो लोग वो रखते हैं। लेकिन ग्यारह से इक्कीस नंबर की सुई आप अपने किट में रख सकते हैं। और चौदह नंबर की सुई जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन यूज़ करते हैं वो हमेशा रखना चाहिए उनको, क्योंकि वही उस पर चलती है। और सोलह नंबर की सुई जो नॉर्मल सिलाई मशीन यूज़ करते हैं वो उनके लिए है, उनको भी हर तरह के फैब्रिक के लिए रखना चाहिए। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। आई होप कि वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो हेल्पफुल थोड़ी भी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर एंड कमेंट जरूर करिएगा। Thank you, bye.